नमस्कार, मैं रणधीर आप सबका Parivartan Mathematics के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। तो आज मैं आपके लिए लाभ हानि के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन लाया हूं। चार क्वेश्चन है, चारों काफ़ी बेहतरीन है। तो देखिए शुरू कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है बोर्ड पे। ये क्वेश्चन में क्या बोल रहा है देखिए, अगर आप ये क्वेश्चन को हल्के में ले रहे हैं तो गलती होने के चांसेस हैं आपके एग्जाम में। लिखा है कि सत्तर हज़ार एक सौ पचास रुपये में तेईस पॉइंट तीन तीन परसेंट की हानि पर बेची गई वस्तु, इसका मतलब ये एसपी दिया हुआ है। यहाँ पे हम आपको लिख दे रहे हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा, आपको एसपी दिया हुआ है, बेचा गया है, कितने में बेचा गया है तो सत्तर हज़ार एक सौ पचास रुपये में ये बेचा गया है। यह याद रखिएगा, ये बेचा गया सत्तर हज़ार एक सौ पचास रुपये में बेचा गया है और उस पर हानि कितने की हुई है, तेईस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट। तो आपको मालूम है हानि, हानि का लॉस परसेंटेज यहाँ दिया है, ध्यान दीजिएगा, आपको लॉस का परसेंटेज दिया है। लॉस का परसेंटेज कितना दिया है तो कहेंगे कि ये दिया हुआ है तेईस दशमलव तीन तीन परसेंट है, ये लॉस का परसेंटेज है। तो बोल रहा है उस वस्तु का क्रय मूल्य बताइए, तो कह रहा है इतने में बेचे हैं तो इतना हानि हुआ। ध्यान दीजिएगा, सत्तर हज़ार एक सौ पचास रुपये में बेचा है ना, तो हानि कितने का हुआ है, तेईस दशमलव तीन तीन परसेंट का हानि हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे निकालना चाहें कि हमारा सीपी क्या होगा, मांग क्या रहा है सीपी, यहाँ हम कोने में लिख भी दे रहे हैं, आपको मांगा क्या जा रहा है कि सीपी कितना है, कि सीपी कितना होगा आपको। तो कुछ करना नहीं होता ऐसे क्वेश्चन में, आप जानते होंगे कि हानि हो या लॉस हो वो सीपी पे होता है। तो अगर हम देखें कि कितना परसेंट दिया तेईस दशमलव तीन तीन, तो आपको मालूम होगा तीन तीन का मतलब ये होता है ना कि जब भी ऐसा हो ना तेईस दशमलव तीन तीन, तो आप समझिए कि तीन बार बार आ रहा था, तो एग्जाम में एग्जाम में एग्जामिनर क्या करता है कि तीन तीन दो बार लिख के परसेंटेज लगा देता है, तो आप समझिएगा वो रेकरिंग है। तो अगर हम बोले कि ये इसको लिखे कि तेईस दशमलव तीन तीन परसेंट को अगर हम लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, तो आप बोलेंगे कि बहुत आसान है, तीन तीन का मतलब तीन के ऊपर रेकरिंग होगा, तो इसको लिखेंगे क्या कि तेईस पूर्णांक तीन बटा नौ परसेंट, तीन बटा नौ परसेंट। अगर हम इसको सॉल्व करें कि ये होगा कितना, तो आप देखेंगे कि आप तीन से इसको तीन एकम तीन, तीन तिहाई नौ, तो तेईस तिया कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन और एक सत्तर, तो हम कहेंगे ये आया कितना, तो हम बोलेंगे ये आया है सत्तर बटा में तीन। आप परसेंट हटेगा तो नीचे में क्या आएगा सौ, तो एक्चुअल हम इसका फ्रैक्शन वैल्यू निकाल के दिखा रहे हैं आपको कि कितना आएगा इसका फ्रैक्शन वैल्यू, सात बटा में तीस। क्या आ गया सात बटा में तीस। इसका मतलब तेईस दशमलव तीन तीन परसेंट को हम कितना लिख सकते हैं सात बटा में तीस फ्रैक्शन वैल्यू। और आपको मालूम है कि देखिए ध्यान दीजिएगा, आपको अगर हम बोले कि लॉस हो, लॉस हो या क्या हो, प्रॉफिट हो, लॉस हो या प्रॉफिट हो, वो सीपी पे होता है। ये जो लॉस हो मतलब कोई कहे ना कि हमको इतने का हानि हो गया इतने, तो उस नॉर्मली वो किस पे होता है, सीपी पे होता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं यहाँ कि ये जो है, ये जो है आपको क्या शो करता है, सीपी, ये सब चीज़ें हम लोग पढ़ाते हैं आपको पूरा डिटेल में कि कैसे क्या होता है। ये जो है सीपी शो कर रहा है और ये जो सात दिख रहा है, ये जो सात आपको दिख रहा है, ये सात किसको शो कर रहा है, तो हम बोलेंगे लॉस है तो ये लॉस को। इसका मतलब ये है कि ये लॉस को शो कर रहा है। इसका मतलब क्या होगा कि सीपी अगर तीस है तो लॉस हुआ है सात का। तो आपको अगर यहाँ बोले कि सीपी तीस, इसका मतलब तीस का सामान अगर तीस रुपये का सामान अगर सात रुपये के लॉस में जा रहा है तो एक्चुअल उसका एसपी कितना है, तो आप बोलेंगे कुछ दिक्कत नहीं है, एसपी निकालना आसान है। तीस रुपये का चीज़ अगर सात रुपये के लॉस में जाएगा, इसका मतलब वो कितने में बिकेगा, तो कहेंगे ये तेईस यूनिट में है। तो एसपी का जो यूनिट आया वो कितना आया, तेईस। और आप देख रहे होंगे कि आपको एसपी कितना दिया है, सात सत्तर हज़ार एक सौ पचास। एसपी है सत्तर हज़ार एक सौ पचास और यहाँ एसपी है तेईस। तो आप आराम से बोल सकते हैं कि तेईस का मतलब क्या बोल सकते हैं, तेईस का मतलब दिया हुआ है सत्तर हज़ार एक सौ पचास रुपये। तेईस का मतलब कितना दिया हुआ है, सत्तर। आप समझ पा रहे होंगे ये एसपी कहाँ से आया, तो कहेंगे सीपी तीस है और लॉस सात, तीस का चीज़ है और सात के लॉस पे जाएगा तो तेईस में नहीं बिकेगा, तो तेईस में बिका है और एसपी सत्तर हज़ार एक सौ है, तो तेईस का मतलब सत्तर हज़ार एक सौ, तो एक का मतलब तो तेईस से भाग लगाएंगे तो तेईस तिया तो सिक्सटी नाइन खत्म, और एक आएगा तो ग्यारह, नहीं लगेगा तो जीरो, एक सौ पंद्रह कितना बार में, आप ध्यान दीजिएगा एक सौ पंद्रह कितना बार में आएगा, तो अगर आप देखेंगे एक सौ पंद्रह जो आएगा वो पाँच बार में आएगा और एक जीरो, तो एक यूनिट का कितना रुपया हो गया, तो एक यूनिट का जो आया वो तीस हज़ार, तीस हज़ार, तीन हज़ार पचास रुपया। एक यूनिट का वैल्यू कितना है, तीन हज़ार पचास रुपया। और आपको मांग रहा था क्या, सीपी, आपको सीपी निकालना है तो आप बोलेंगे कि मेरा जो सीपी है वो तीस यूनिट है, हमारा जो सीपी है वो कितना यूनिट है, तो कहेंगे वो तीस यूनिट है, तो हमको तीस यूनिट का वैल्यू मांग रहा है और एक का मतलब है तीस हज़ार पचास, सॉरी तीन हज़ार पचास रुपया, एक का मतलब है तीन हज़ार पचास रुपया और तीस यूनिट का चाहिए तो आप बोलेंगे तीस गुना एक, तीस गुना कितना होगा तो तीन हज़ार पचास, तो गुना करेंगे तो तीन तिहाई नौ और पंतियाई पंद्रह, नौ सौ पंद्रह और कितना जीरो आएगा, दो जीरो और आएगा, तो जो हमारा उत्तर आएगा वो कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ए नंबर ऑप्शन। ठीक है, तो पहला जो सीपी होगा कितना आ जाएगा, नाइन वन फाइव जीरो जीरो। आप इसको देख लीजिए। तो आपको समझ में आया होगा कि कैसे बनाया गया है। एसपी दिया हुआ था तो हम एसपी निकाले हैं और एसपी का यूनिट बराबर करके एक का वैल्यू निकाले हैं और आपको सीपी मांग रहा था तो तीस गुना तीन हज़ार पचास रुपया गुना कीजिएगा, आपको आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखिए, ये तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन जो देखिए, एक और बात है, इसके बाद जो क्वेश्चन आएगा काफ़ी मतलब अद्भुत अद्भुत क्वेश्चन ले आए हैं धीरे धीरे। ये क्वेश्चन तो कोई बना लेगा नॉर्मल फार्मूला से भी, फिर भी हम आपको एक दिखा दे रहे हैं कि यहाँ पे देखिएगा इतने रुपए में बेचा गया है सात हज़ार एक सौ। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे जो एसपी है कितने में बेचा गया है, तो कहेंगे यहाँ बेचा गया सात हज़ार एक सौ तीस रुपये में, सात हज़ार एक सौ तीस रुपये में इसको बेचा गया है। तो ये तो एसपी दिया हुआ है, बेचा है इसका मतलब, और जिसमें प्रॉफिट कितने का हुआ है, पंद्रह परसेंट का लाभ हुआ है। तो हम बोलेंगे यहाँ प्रॉफिट परसेंटेज दिया हुआ है, यहाँ क्या दिया हुआ है, प्रॉफिट परसेंटेज दिया हुआ है, कितने का, तो कहेंगे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट है। और मांगा क्या जा रहा है, तो हम बोलेंगे लागत मूल्य मांग रहा है। लागत मूल्य का मतलब सीपी, कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस मांग रहा है। तो इस क्वेश्चन को भी बनाने का वही तरीका, और ये आसान है, ये कोई भी टैकल कर सकता है, फिर भी हम आपको बता रहे हैं कि ईजी भी सीख लीजिए। और इसके बाद दो क्वेश्चन और अच्छे हैं। तो अगर हम बात करें प्रॉफिट पंद्रह परसेंट का है, तो पंद्रह परसेंट का अगर फ्रैक्शन वैल्यू देखें तो ये तो पंद्रह बटा हंड्रेड होगा, और इसको लिखेंगे तो पंक्तियाँ ही पंद्रह कटेगा ऊपर, और नीचे कितना बार में कट जाएगा, पाँच दूनी सौ है ना, तो पाँच दूनी दस, जीरो बीस। देखिएगा पाँच से ऊपर नीचे काट लिए हैं। देखिए पंद्रह परसेंट को अगर लिखेंगे तो पंद्रह बटा हंड्रेड नहीं लिखेंगे, तो पाँच से ऊपर काटेंगे तो तीन बार, आप पाँच से नीचे काटेंगे तो बीस बार में, बीस पंजे सौ होता है। तो हम कह सकते हैं इसका मतलब ये प्रॉफिट हुआ है। ध्यान दीजिएगा क्या हुआ है, यहाँ प्रॉफिट है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। देखिए पिछला क्वेश्चन में यहाँ देखिएगा, पिछला क्वेश्चन में यहाँ लॉस हुआ था, यहाँ लिख भी दिए थे कि लॉस है, यहाँ माइनस का साइन भी लगा दे रहे हैं कि लॉस है, क्योंकि लॉस बोला था। लेकिन इस वाले में क्या बोला है, प्रॉफिट। इसका मतलब हम कह सकते हैं ये जो तीन शो कर रहा है ये क्या शो कर रहा है, तो हम बोलेंगे ये प्रॉफिट यूनिट बता रहा है प्रॉफिट का, ठीक है, लाभ का यूनिट बता रहा है। और ये जो बीस शो कर रहा है ये किसको शो कर रहा है, तो हम बोलेंगे लाभ या हानि जो होता है वो सीपी पे होता है, तो नीचे वाला हमेशा यहाँ क्या शो किया जाता है, सीपी। तो कहेंगे बीस। तो आप बताइए कि बीस के चीज़ पे अगर तीन का प्रॉफिट होगा, बीस के चीज़ पे अगर बीस रुपये का सीपी है, तीन का प्रॉफिट है, तो एसपी का यूनिट कितना आ जाएगा, तो कहेंगे बीस रुपये का चीज़ अगर तीन के लाभ पे जाएगा तो बीस और तीन तेईस, सीपी के एसपी कितना आ जाएगा, तेईस यूनिट। और आप देख रहे होंगे कि एसपी कितना है, सात हज़ार एक, एक सौ तीस रुपये। तो हम कह सकते हैं कि जो तेईस का वैल्यू है, जो तेईस का वैल्यू है वो कितना दिया है, तो सात हज़ार एक सौ तीस रुपया दिया है, ये तेईस का वैल्यू दिया है, ठीक है। और हमको चाहिए एक यूनिट अगर हम निकालना चाहें तो तेईस से तो तीन बार में जाएगा सिक्सटी नाइन, दो बचेगा तीस, तेईस हो जाएगा, तेईस से कम तेईस। इसका मतलब एक यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा, तीन सौ दस रुपये। एक यूनिट का वैल्यू कितना आ गया, तीन सौ दस रुपया। और आपको चाहिए क्या, सीपी चाहिए ना, तो आप ही बताइए सीपी मतलब यहाँ पे सीपी कितना दिख रहा है, बीस यूनिट। सीपी कितना दिख रहा है, बीस यूनिट। तो कहेंगे आंसर जो आएगा क्या आएगा, बीस गुना कितना आएगा, तीन सौ दस। तो तीन सौ दस को डबल डबल करेंगे तो छः सौ दस का डबल बीस, छः सौ बीस और एक जीरो। इसका मतलब एन जो सीपी होगा हमारा कितना आएगा, बासठ सौ रुपया आएगा। जो सीपी होगा कितना आएगा, बासठ सौ रुपया आएगा। इसका मतलब option number D, option number D. देखिए तो ज़रूर आपको मज़ा आ रहा होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन और खूब अच्छा लगेगा आपको, पढ़िए मन लगा के। धीरे धीरे हम लोग बहुत सारे टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं कि आपको लाभ हो, और उसको हम लोग धीरे धीरे अपलोड कर रहे हैं यूट्यूब पे। जैसे कि ये क्वेश्चन में काफ़ी प्रॉब्लम आता है बच्चों को। यहाँ बोल रहा है विक्रय मूल्य पर, ध्यान दीजिएगा, हानि जो बोला है इस बार, ये जो हानि है, ये जो हानि दिख रहा है वो किस पे बोला है, विक्रय मूल्य पे बोला है। तो विक्रय मूल्य पर इतना परसेंट हानि है, तो कह रहा है वास्तविक हानि बताइए। अच्छा, वास्तविक हानि का मतलब ये होता है, कोई बोले आपको रियल हानि परसेंट बताइए, तो हानि जो होता है, ध्यान दीजिएगा, हानि परसेंट क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए कि हानि परसेंट अगर हम आपसे बोले कि एक्चुअल हानि परसेंट होता क्या है, तो आप बोले कुछ दिक्कत नहीं है, हानि परसेंट निकालने के लिए ऊपर में हानि रखा जाता है और नीचे में क्रय मूल्य रखा जाता है और गुना में सौ, ये फार्मूला होता है। इसका मतलब ना एक्चुअल हानि परसेंट निकालना हो ना तो नीचे में क्रय मूल्य रखना पड़ता है, मतलब हानि या लाभ नॉर्मली होता किस पे है, तो क्रय मूल्य में, तो हमको नीचे में क्रय मूल्य रखना होगा अगर एक्चुअल लाभ हानि। लेकिन देखिएगा यहाँ क्वेश्चन में क्या ट्विस्ट है, क्वेश्चन में कह रहा है कि विक्रय मूल्य पर इतना परसेंट हानि हुआ है, तो अगर हम लिखे, ध्यान दीजिएगा विक्रय मूल्य पे बोला है, पिछला दो क्वेश्चन में ऐसा नहीं है कि विक्रय मूल्य पे बोला है, पढ़ के देखिएगा लैंग्वेज पिछला दोनों का, तो विक्रय मूल्य पे कितना का, अगर उसको हम तोड़े, हानि हुआ तेरह दशमलव तीन तीन का, तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट। अच्छा, अगर हम इसको तोड़ना चाहें तो क्या लिखेंगे, तो कोई कह सकता है इसको लिखिए तेरह पूर्णांक तीन बटा नौ परसेंट, यही लिखाएगा। और इसको अगर हम काटे तो देखिए, अब ध्यान दीजिएगा, इसको रेकरिंग है, तीन तीन का मतलब रेकरिंग, तो तीन पे रेकरिंग देंगे तो तीन बटा नौ हो जाएगा ना, तो तीन एकम तीन और तीन तीन नौ, तो तेरह तीन उनचालीस और एक चालीस, तो कहेंगे ये चालीस बटा तीन परसेंट आएगा। और इसको अगर हम फ्रैक्शन में लिखें तो चालीस बटा तीन और परसेंट हटेगा तो नीचे में क्या आएगा, सौ आएगा, तो फ्रैक्शन वैल्यू इसका क्या आ जाएगा, तो आप देखेंगे कि बीस दूनी चालीस, बीस पंजे सौ, तो दो बटा क्या आ गया, पंतियाँ पंद्रह, दो बटा क्या आ गया पंद्रह। लेकिन देखना यहाँ पे, यहाँ समझने वाली क्या बात है, थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिएगा। ये जो है ये हानि परसेंट दिया है, तो ये तो हानि शो करेगा, ये क्या शो करेगा, तो कहेंगे ये हानि शो करेगा, ये क्या है, तो हानि। आप लॉस भी लिख सकते हैं, हानि भी लिख सकते हैं, हानि शो करेगा। लेकिन हर बार यहाँ नीचे में सीपी शो करता है, नॉर्मली ये क्या शो करता है, क्रय मूल्य को, लेकिन इस बार स्पेशली बोल दिया है कि ये जो हानि हुआ है ये विक्रय मूल्य पर है, ये जो हानि हुआ है किस पे है, विक्रय मूल्य पे है। तो इस बार जो है ये सीपी ना शो करके ये क्या शो करेगा, तो कहेंगे ये एसपी शो करेगा, क्योंकि विक्रय मूल्य पे है। हानि परसेंट तो मांग ही रहा है, वो क्रय मूल्य पे होता है, लेकिन वो जो हानि दिया है किस पे दिया है, विक्रय मूल्य पे। तो यहाँ पे बच्चों से मिस्टेक हो जाता है रखने में, क्योंकि नॉर्मल जो हानि परसेंट होता है वो नीचे में सीपी होता है, पर ये बोल दिया विक्रय मूल्य पे इतना है, इसका मतलब ये है कि पंद्रह यहाँ विक्रय मूल्य कहलाएगा एसपी। तो आप बताइए यहाँ से सीपी का यूनिट क्या आएगा, आप खुद बताइए। तो हम बोलेंगे पंद्रह का पंद्रह में बेचा है, पंद्रह में बेचा है और दो रुपये का अगर हानि हुआ है, पंद्रह का चीज़ बेचा और दो का हानि हुआ है, तो पक्का वो कितने का था, सत्रह का। ये चीज़ तो आपको एकदम समझ में आना चाहिए ना कि पंद्रह में कोई चीज़ बेचा गया है और दो का हानि हुआ है तो पक्का वो था कितने रुपए का, सीपी कितना था उसका, सत्रह। तो अब अगर आपको हानि परसेंट निकालना है तो फार्मूला होता है हानि। तो हानि तो आपको मालूम है कि हानि हो कितने का रहा है, तो हानि तो दो यूनिट का है, हानि कितने का है, दो यूनिट का है, तो हानि दो। लेकिन क्रय मूल्य जो होगा वो अब क्रय मूल्य कितना है, सत्रह। तो यहाँ ध्यान दीजिए एक्चुअल हानि परसेंट निकालना है तो नीचे में क्रय मूल्य रखना पड़ता है। तो हमारा इक्वेशन क्या आएगा, कहेंगे ऊपर में दो आ रहा है, नीचे में सत्रह और गुना में कितना, सौ। अगर इसको आप बनाएंगे तो इसका कितना आ जाएगा, दो सौ बटा में दो सौ बटा में सत्रह। अगर हम इसको सत्रह से काटें, अगर हम सत्रह से इसको काटें तो कैसे कटेगा, आपको काटने आएगा। सत्रह से अगर इसको लगाया जाए तो सत्रह एकम सत्रह, तो बचेगा कितना, तीन, जो तीस हो जाएगा। फिर सत्रह एकम सत्रह तो ग्यारह, तो दो दो ऑप्शन ग्यारह है, पर एक और पॉइंट ले लेंगे तो सत्रह एकम सत्रह हुआ था ना, तो दस इन तेईस, अच्छा सत्रह एकम सत्रह काटे थे ना, और यहाँ पे हुआ कितना था मेरा, तीस था, तो उधर का दस और इधर का तीन, तेरह, तो एक सौ तीस, तो ग्यारह पॉइंट सात के लगभग जाएगा, ग्यारह पॉइंट सात के लगभग जाएगा। इसको सॉल्व कर लीजिएगा। तो आप देख रहे थे ये क्वेश्चन में मिस्टेक होने का आ, होने का चांसेस होता है बहुत ज़्यादा बच्चों से, तो इसको ठीक कर लेंगे, बना लेंगे। जैसे कि देखिए एक और क्वेश्चन रह गया, उसको देख लेते हैं। ये भी क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आप देखिए क्या बोल रहा है कि दुकानदार को विक्रय मूल्य पर कितना, ये भी वही टाइप का क्वेश्चन है, कह रहा है विक्रय मूल्य पे कितने का लाभ हो रहा है, बाईस पॉइंट पाँच परसेंट का लाभ। ध्यान दीजिए इस पर लाभ हो रहा है। तो अगर हम देखें, देखिए क्वेश्चन का क्वालिटी बहुत अच्छा लाए, एक लाभ का तो एक हानि का, काफ़ी सुंदर कलेक्शन है। तो हम बोले लाभ हुआ है बाईस पॉइंट पाँच परसेंट का, यहाँ लिख रहे हैं कि बाईस पॉइंट फाइव परसेंट का लाभ हुआ है। तो अगर हम इसको लिखें तो क्या लिख सकते हैं, तो हम बोलेंगे बाईस पॉइंट फाइव, आप परसेंट हटेगा तो नीचे सौ आएगा और एक ये पॉइंट हटेगा तो नीचे एक और जीरो आएगा। तो जब हम इसको काटेंगे तो पच्चीस चौके सौ जीरो और पच्चीस से पच्चीस अट्ठे दो सौ ना, तो पच्चीस नवा दो, पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस। तो इसका मतलब ये है, यही चीज़ हम आपको बता रहे हैं। इसका मतलब ये क्या आया आपका, तो आप बोलेंगे ये जो नौ आया है आपको ये प्रॉफिट दिया है लाभ, तो ये नौ जो है ये लाभ को बताएगा, किसको बताएगा, लाभ को। और ये जो चालीस है इस पर देखिए विक्रय मूल्य पे बोला ना, नॉर्मली होता तो ये सीपी पे कहलाता है, नीचे वाला सीपी होता, पर विक्रय मूल्य पे बोल देगा ना तो ये जो लाभ है विक्रय मूल्य पे, इसका मतलब ये क्या होगा, एसपी होगा। तो अब यहाँ से आप देखिए, यहाँ से आप क्या निकाल लेंगे, सीपी। तो सीपी निकालेंगे तो सीपी कितना आएगा, तो कहेंगे 40 के चीज़ 40 में बेचे हैं और 9 का लाभ है, 40 में बेचे हैं और 9 का लाभ है, तो हम कह सकते हैं कि उसका सीपी कितना होगा, तो 40 में से 9 जाएगा 31, उसका सीपी कितना होगा 31। ये चीज़ समझ में आता है कि नहीं आता है? अगर हम आपसे नॉर्मली पूछे कि कोई चीज़ 40 में आप बेचे हैं और 9 का लाभ कमाए हैं तो वो था कितने का, 31 का था तब ना 9 का लाभ कमा के 40 में बेचिएगा, तो एस पी सी पी कितना है 31। और आपको मांग रहा है वास्तविक लाभ, तो कभी भी वास्तविक लाभ परसेंट मांगे तो ऊपर में आपको लाभ रखना पड़ता है, तो लाभ कितने का है 9 का, और वास्तविक लाभ परसेंट में नीचे हमेशा सीपी रखाएगा, तो सीपी कितने का है 31 का, और गुना में कितना हो जाएगा 100, तो आएगा ये कितना 900 बटा में 31, 900 बटा में 31% ये आएगा। तो अगर हम देखें इसको काटा जाए, पॉइंट में दिया है सारा ऑप्शन, तो आप यहाँ देखेंगे अगर ये 30 रहता तो ये 30 बार में कट जाता, लेकिन है 31, इसका मतलब 30 से थोड़ा कम, तो 30 से थोड़ा कम कौन सा है 29.03। आप इसको काट के भी देख सकते हैं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा 29.03% वास्तविक लाभ। तो इसको देख लीजिए आप। तो आज का क्लास कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए।